खेसारी लाल यादव जाने जाते हैं अपने स्चाइल के लिए भी जी हां खेसारी भोजपुरी में जितना सोना पहनते हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में शायद ही कोई होगा जो इतना सोना पहनता है वैसे खेशारी लाल यादो को शौक है सोने की चैन पहनने का ये तो सब ही जानते हैं लेकिन खेशारी लाल यादो बिग बॉस के घर में भी जब उनकी ग्रैंड इंटरी हुई थी तो वो चाह रहे थे कि वो सोना पहन के जाए यानि उनकी जितनी सारी चैन है वो सब कुछ पहन के जाए लेकिन बिग बॉस शो के मेकर्स ने ये करने से मना कर दिया कि बिग बॉश शो के मेकर्स नहीं चाहते थे कि खिसारी अपने इस अवतार में आए बल्कि सब चाहते थे कि खिसारी की एंट्री ग्रेंड हो लेकिन उनके गले में गमचा लटका हो क्योंकि गमचा को यूपी बिहार की निशानी माना जाता है इसलिए ओडियंस उनसे रिलेट कर पाए खिसारी लाल यादों का ये सपना धरा का धरा रह गया कि वो बिग बॉश शो में इतने सारे गोल्ड के साथ जाए और तो और बिग बॉश शो में गोल्ड इतना सारा ले जाना अलावड भी नहीं है पिर अगर बिग बॉश शो में खिसारी चले भी जाते हैं इतना गोल्ड लेकर तो उन्हें रखने की सबसे बड़ी समस्या होगी बकाइदा एक या दो कैमरे तो उनके गोल्ड की निगरानी रखने के लिए ही चाहिए अब भाई इतना ताम जाम कौन पाले इसलिए खेसारी लाल यादो को पहले से ही मना कर दिया गया कि वो अपने गोल्ड प्रेम को बाहर ही छोड़ क्या है जब वो घर में जाएंगे तो बिलकुल सादे और सिंपल वे में जाएं जिस तरह से बिग बॉस के घर का हर कंटेस्टेंट है तो भाई खेसारी लाल यादो का सपना तोड़ दिया बिग बॉस वालों ने भोजपुरी जगत की होट और मसाले तार गोशिप के लिए हमें सब्स्राइब करना बिलकुल न भूले